नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल GYAN LO में। आज हम सॉल्व करेंगे एक्सरसाइज 8.1 Class 9 Mathematics का फर्स्ट और सेकंड क्वेश्चन। तो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन ले लेते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है? फर्स्ट क्वेश्चन में हमें दिया गया है जो एंगल हैं क्वाड्रिलेटरल के वो इस रेशो में दिए गए हैं, three ratio five ratio nine ratio thirteen. Find all the angles of the quadrilateral. हमें सभी एंगल फाइंड आउट करने हैं क्वाड्रिलेटरल के। तो हम इनको मान, मान लेते हैं कि जो ये है थ्री एक्स डिग्री मान लेते हैं, जो रेशो दिया गया है इसको फाइव एक्स डिग्री मान लेते हैं, इसको नाइन एक्स डिग्री और इसको थर्टीन एक्स डिग्री मान लेते हैं कि ये एंगल जो है हमारे इतने इतने हैं। अब हमें पता है कि क्वाड्रिलेटरल के चारों एंगल का जो जोड़ होता है वो कितना होता है, वो 360 डिग्री होता है। तो यानी कि अगर हम यहाँ पर कर दें three x plus five x plus nine x plus thirteen x, तो वो कितने के बराबर होना चाहिए, 360 डिग्री के बराबर होना चाहिए। अब इनको ऐड कर लेते हैं, फाइव और थ्री एट और यहाँ पर सेवनटीन आ गया, सेवनटीन और थर्टीन आ गया हमारे पास थर्टी, तो ये आ गया thirty x equal to three sixty degree. X की वैल्यू निकाल लें यहाँ से तो थ्री सिक्सटी बाई थर्टी आ गया, कट करेंगे तो ये कितना आ गया ट्वेल्व, तो एक्स की वैल्यू ट्वेल्व आ जाती है। अब x की वैल्यू आ गई है, यानी कि हम इन सब की वैल्यू को निकाल सकते हैं। जैसे जो थ्री एक्स है हमारे पास, जो हमने थ्री एक्स डिग्री लिया था, ये कितना आ जाएगा, थ्री इंटू एक्स कितना है ट्वेल्व, तो ये जो है हमारे पास कितना आ गया थर्टी सिक्स डिग्री आ गया। इसी तरह से हम फाइव एक्स डिग्री को निकाल लेते हैं, ये कितना आ जाएगा हमारे पास five into twelve, twelve into five क्या होता है हमारे पास सिक्सटी, तो ये आ गया सिक्सटी डिग्री। इसी तरह से नाइन एक्स डिग्री निकाल लेते हैं, नाइन इंटू ट्वेल्व डिग्री, ये कितना आ जाएगा हमारे पास एक सौ आठ डिग्री। और इसी तरह से थर्टीन एक्स डिग्री को निकाल लेते हैं, ये कितना आ जाएगा थर्टीन इंटू ट्वेल्व, जब थर्टीन इंटू ट्वेल्व आप करेंगे तो ये आपको मिलेगा एक सौ छप्पन, यानी कि वन फाइव सिक्स डिग्री। तो इस तरह से आ जाएगा। अब इन सब का आप टोटल करेंगे तो ये आपको तीन सौ साठ डिग्री मिलेगा। तो इस तरह से पहला क्वेश्चन सोल्व करेंगे। चलिए सेकंड क्वेश्चन ले लेते हैं। सेकंड क्वेश्चन में हमें क्या दिया गया है? सेकंड क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि जो डायगोनल्स हैं एक पैरेललोग्राम के वो इक्वल हैं, तो हमें बताना है कि क्या वो एक रेक्टेंगल होगी। तो हमें पैरेललोग्राम दी गई है, पैरेललोग्राम हम मान लेते हैं। पैरेललोग्राम क्या होती है, जिसकी आमने सामने वाली साइड जो है पैरेलल हो। तो यहाँ पर हम ले लेते हैं ये ए बी सी और डी। अब जो ए बी है वो सी डी के पैरेलल है, ए डी जो है बी सी के पैरेलल है, तो ये पैरेललोग्राम है। और इसके डायगोनल जो है इक्वल हैं, डायगोनल क्या होंगे, जो ए से सी को मिला दें और बी को डी से मिला दें, तो ये डायगोनल हो गए। तो ये कहता है कि डायगोनल इक्वल है। डायगोनल इक्वल का मतलब है जो ए सी है वो बी डी के बराबर दिया गया है। अब हमें बताना है कि ये जो है एक रेक्टेंगल है। तो चलिए इसको रेक्टेंगल हम प्रूव कर लेते हैं। इसके लिए सारी प्रॉपर्टी आपको पता होनी चाहिए। रेक्टेंगल के लिए क्या होगा, ये जो एंगल है 90 डिग्री का होगा, ये भी एंगल 90 डिग्री के होने चाहिए।
तो और इसकी जो दो साइड होती हैं आमने सामने वाली वो बराबर होती हैं, जो रेक्टेंगल के केस में अगर हम देखें। तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पर हम दो ट्रायंगल ले लेते हैं, एक ट्रायंगल ले लेते हैं, कोई भी आप ट्रायंगल ले, ले, ले सकते हैं, जैसे ए बी सी हमने ले ली और एक डी सी बी ले लेते हैं। तो एक जो ट्रायंगल है हमने डी सी बी ले ली। यहाँ पर ऐसे ले सकते हैं आप, जैसे ए सी बी आपने ली और डी सी बी ली। इसके अलावा भी आप कोई और ट्रायंगल ले सकते हैं, लेकिन आमने सामने वाले एंगल उसमें ज़रूर होने चाहिए। जैसे हमने इसमें ए बी सी ली और डी सी बी ली, बी और सी आमने सामने वाले एंगल हैं। इस तरह से हमने इसको चूज़ किया। अब यहाँ पर देखिए जो ए बी है वो डी सी के बराबर है। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि अपोजिट साइड है पैरेललोग्राम की, तो ये बराबर होंगी। अब यहाँ पर जो बी सी है वो कॉमन है, क्योंकि दो ट्रायंगल ली हैं ए बी सी और डी बी सी कह लीजिए या डी सी बी, तो बी सी दोनों के अंदर कॉमन है। और जो ए सी है वो डी बी के बराबर है, ये हमें दिया गया है कि डायगोनल इक्वल है। तो यहाँ पर अगर हम देखें साइड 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 क्राइटेरिया से, तो यहाँ पर कन्ग्रुएंस आ जाता है इन दोनों ट्रायंगल का। अगर कन्ग्रुएंस आ जाता है कि ए बी सी जो है डी सी बी के बराबर है, कन्ग्रुएंस है एक तरह से, कन्ग्रुएंस आ जाता है, तो ये, ये जो एंगल है बी एंगल, ये भी बराबर होना चाहिए जो बी और सी एंगल है। यानी कि हम लिख सकते हैं जो एंगल ए बी सी है वो एंगल डी सी बी के बराबर है। ऐसा कह लीजिए एंगल बी जो है एंगल सी के बराबर है, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि कोरस्पॉन्डिंग पार्ट जो होंगे कन्ग्रुएंट ट्रायंगल के वो इक्वल होंगे। अब यहाँ पर अगर हम इन दोनों एंगल को ऐड कर दें, जो ए बी सी और डी सी बी जो बराबर आए हैं, तो मान लीजिए हम लिख देते हैं यहाँ पर जो ए बी सी एंगल है प्लस जो एंगल डी सी बी है, एंगल डी सी बी, यानी कि ये एंगल और ये एंगल, ये कितने के बराबर होने चाहिए हमारे 180 डिग्री के बराबर होने चाहिए। अब ऐसा क्यों है? क्योंकि देखिए ए बी जो है डी सी के पैरेलल है, बी सी इसको कट कर रही है, ये 90 है तो ये भी 90 होना चाहिए। तो ये जो है दोनों एंगल बराबर होने चाहिए, यानी कि 90 प्लस 90 होने चाहिए, 180 डिग्री के बराबर होने चाहिए, क्योंकि ये जो है आमने सामने वाले एंगल हैं। इसको आप कैसे लिख सकते हैं? इसको ऐसे लिख सकते हैं two angle A B C equal to 180 degree. क्यों? क्योंकि ये जो है इसके बराबर है, देखिए यहाँ पर ये इसके बराबर है। तो यहाँ से अगर हम एंगल ए बी सी को निकालें तो वो क्या आ जाएगा, 180 डिवाइड में 2, यानी कि ये आ जाएगा 90 डिग्री। ए बी सी जो है यानी कि ये जो है 90 डिग्री आ गया हमारे पास, और ये भी जो है हमारे पास 90 डिग्री है, यानी कि ये जो हमने निकाला। तो अगर ये 90 डिग्री है एंगल ए बी सी और जो एंगल डी सी बी हमने निकाला, दोनों ही 90 डिग्री हैं, तो जो ए बी सी डी जो है एक तरह से यहाँ पर हम देखें वो रेक्टेंगल बन जाती है, क्योंकि ये जो है एंगल ये भी 90 डिग्री का है और ये भी 90 डिग्री का है, ये रेक्टेंगल की प्रॉपर्टी होती है। तो इस तरह से जो हम हमने देखा कि ये जो है अगर हम देखें तो यहाँ से प्रूव हो जाता है कि ए बी सी डी जो है एक रेक्टेंगल है। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोज़ के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।